सावन में पर्स में रख लें ये एक चीज़, जन्म जन्मांतर की गरीबी मिट जाएगी, विश्वास नहीं तो खुद आजमा लो। दोस्तों, सावन का पवित्र महीना चल रहा है और सावन का महीना महादेव भोलेनाथ को समर्पित है। अगर सावन के महीने में आप अपने पर्स में रख लेते हैं यह एक चीज़ तो आपके घर से गरीबी कोसों दूर चली जाएगी और जन्म जन्मांतर की गरीबी मिट जाएगी। दोस्तों, हर इंसान चाहता है कि वह जल्द धनवान बने, इसके लिए काफ़ी मेहनत करते हैं, उपाय भी करते हैं, जी तोड़ लगाकर मेहनत परिश्रम करते हैं, लेकिन इसके बाद भी जो वो है सक्सेसफुल इंसान नहीं बन पाते। उनके जीवन में धन की कमी का भाव हो ही जाता है। लक्ष्मी एक ऐसी देवी हैं जिनका स्वभाव चंचल है। माँ लक्ष्मी एक स्थान पर है तो कल दूसरे स्थान पर चली जाती हैं। अगर आप भी लक्ष्मी जी का बंधन करवाना सीख जाएं या फिर करना सीख जाएं तो आपके जीवन में कभी भी धन का अभाव नहीं होगा। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक ऐसा बीज मंत्र के बारे में बताऊंगा, साथ ही कुछ ऐसे तांत्रिक वस्तु के बारे में बताऊंगा जिसे रखने के बाद आपकी गरीबी मिट जाएगी। क्योंकि दोस्तों, सावन के महीने में अगर आप अपने पर्स में रख लेते हैं ये चीज़ तो आपके घर से गरीबी कोसों दूर चली जाएगी, रोड़पति भी बन सकते हैं करोड़पति। क्योंकि मित्रों, यह कलिकाल है। आप कितना भी सज्जन व्यक्ति क्यों ना हो, आप कितने भी गुणवान व्यक्ति क्यों ना हो, आप संस्कारी व्यक्ति क्यों ना हो, अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, आपके पास धन नहीं है, तो लोग आपकी इज्जत मान सम्मान नहीं करते। हाँ, संस्कारी होने के साथ साथ अच्छे व्यक्ति होने के साथ हमारे पास धन का भी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि धन होने पर धर्म कर्म कर सकते हैं, उस धन का प्रयोग हम दान धर्म में प्रयोग कर सकते हैं। अगर हमारे पास धन नहीं है तो हमारे जीवन नरक जैसे बीतते हैं। इसलिए मित्रों, हो सके तो धन प्राप्त करने के लिए जो मैं आसान विधि बताऊंगा इस सावन के महीने में टोटके बताऊंगा, इसे ज़रूर आप करना, क्योंकि जो आसान विधि होती है, जो गुप्त उपाय होते हैं, जो टोटके होते हैं, ये व्यक्ति को सक्सेसफुल बना देते हैं और आगे पहुंचाने में बहुत ही ज़्यादा मार्गदर्शन भी करते हैं, सहायक होते हैं। दोस्तों, आपको करना क्या है, कोई भी देवी देवता कहीं पर भी मंदिर में जाते हैं तो वहाँ से आप, सावन का महीना चल रहा है तो सावन का चूँकि पवित्र महीना है, इसलिए सावन में किसी भी मंदिर पर जाएं, जैसे मान लीजिए कि आप भोलेनाथ के मंदिर में ही गए हैं तो आप वहां पर उन्हें दर्शन करने गए हैं, या फिर भोलेनाथ के जैसे मंदिर पर जाते हैं तो शिवलिंग पर चूंकि सावन के महीने में चावल भी चढ़ा रहता है, तो वहां से आप चावल चढ़ा हुआ आप ले लें। चावल के 21 दाने या ग्यारह दाने आप ले लें, और अगर नहीं है तो आप अपने घर से भी आप साबुत चावल लेकर जाएं, ग्यारह या फिर 21 या फिर 108 चावल के दाने लेकर जाएं। अपनी मुट्ठी में आप दबा करके, आप अपने घर से लेकर जाते हैं तो मुट्ठी से दबा करके आप लेकर जाएं, और 21 बार आपको त्रीम त्रीम त्रीम। आपको कम से कम 21 बार आपको ये बोलना है, या फिर आपकी मर्जी, अगर 108 बार बोलें तो अति उत्तम है। बोल करके आप इसे अपने पर्स में रख लें, क्योंकि पर्स भी आप साथ लेकर जाएं, या फिर आप चाहें तो अपने घर लेकर आए उसे और अपने पर्स में रख लें। या फिर आप नहीं लेकर गए हैं चावल तो आप शिव जी के शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जो रहता है शिव मंदिर पे सावन के महीने में तो आपको चावल मिल जाएगा। तो वहाँ से आप 21, 108 या 11 दाने चावल ले लें, साबुत चावल ले लें और मुट्ठी में दबा करके अपनी मनोकामना बोलते हुए सीधे घर चले आएँ और इसे अपने पर्स में रख लें। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी मिट जाएगी। विश्वास नहीं तो एक बार खुद आजमा लो मेरे प्रिय दोस्तों। या फिर आप इसे अपने धन के स्थान पर भी रख सकते हैं इस चावल को, जहां आप तिजोरी कीमती सामान रखते हैं, या फिर आप अपने व्यापार के गल्ले में भी रख सकते हैं जहां आपका व्यापार है। पर्स हमने इसलिए कहा क्योंकि पर्स आप सदैव अपने पास रखते हैं। तो चावल को अछत भी कहते हैं, यानी कि आप अछत चावल का उपयोग करें तो माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर में बरसेगी, आपके घर से गरीबी दूर हो जाएगी। दूसरा प्रयोग दूसरा प्रयोग बताने जा रहे हैं। देवी देवताओं को जो चढ़ाया हुआ फूल होते हैं, अगर आप इनका कोई भी, यानी कि इस समय चूंकि सावन के महीने में तो आपको शिव मंदिर में, किसी भी शिव मंदिर में चले जाइए या फिर किसी भी देवी देवता के मंदिर में चले जाइए तो वहाँ पर आपको चढ़ा हुआ फूल जरूर मिलेगा। तो वहाँ से निकाल लीजिए फूल और निकालने के बाद आप धन के लिए माता लक्ष्मी जी से स्मरण करिए और अपने धन के पेटी में रख लें और उसमें से कुछ फूल अपने पर्स में रख लें। ये देवी देवता का प्रसाद होता है, आशीर्वाद स्वरूप होता है। ये हमारे भाग्य में परिवर्तन देखने को मिलते हैं। अचानक से हमें धन आने शुरू हो जाते हैं और तेज़ी से हमें धन आने शुरू हो जाते हैं। अगला उपाय, अगर आप भगवत गीता के पुस्तक में, चूँकि सावन के महीने में अगर आप भगवत गीता में यानी कि एक दस रुपये की नोट ले लें और उसमें श्रीम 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 इक्कीस बार आप यानी कि तीन बार लिखकर और 21 बार स्मरण करके आप भगवत गीता में रख दें और फिर इस दस रुपये को निकाल करके आप अपने पर्स में रख दें तो आपके पर्स में हमेशा पैसे में वृद्धि होती रहेगी, कभी भी धन की कमी नहीं आएगी, तरक्की मिलेगी, अनेक जगह से लाभ होगा। दोस्तों, एक छोटा सा उपाय और करें। बेलपत्र, चूंकि सावन के महीने में भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाया जाता है तो बेलपत्र अगर अपने पर्स में रख लें तो इससे महादेव के साथ साथ माता लक्ष्मी जी भी की कृपा बरसेगी, क्योंकि माता लक्ष्मी जी को अगर आप पर्स में यानी रखते हैं तो माता लक्ष्मी जी आकर्षित रहती हैं और सदैव आपके घर में धन धन और आपका पर्स पैसों से भरा रहता है और भोलेनाथ की भी कृपा बरसती है। तो इस तरह से आप जरूर अपने पर्स में रख लें सावन के महीने में ये एक चीज़। फिर देखें कैसे आपके घर से जन्म जन्मांतर की गरीबी छू मंतर हो जाती है। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखेगा हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।